ग्रीटिंग स्टुडेंट्स, टूडे वी आर गूंट दू वाक्षीट नमबर टैन, इस वाक्षीट में हम करेंगे चित्र देखकर शब्द लिखो और वाक्य पड़ो, इसमें आपको चित्र दिये गए हैं और वाक्य दिये गए हैं, आपने इसों रीड करना हैं, और फिर पिच्चर देखके उसका नाम लिखना है, नमबर वन, डैश तक चल, किसकी पिच्चर है ये, घर की, तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, घर तक चल, नमबर टू, डैश पर चड, ये किसकी पिच्चर है, बस, तो हम यहाँ पर क्या राइट करेंगे, बस, नमबर थ्री डैश पर जल भर हम किस से पानी भरते हैं? नल नमबर फोर डैश चक आजकल गर्मी में बहुत हम खाते हैं ये किस की पिच्चर है ये? आम आम फोर का राजा है नमबर शिक्स डैश पर मत चल हमें किस पर नी चलना चाहिए? किस पर नी भागना चाहिए? सडक नेक्स्ट है डैश उधर गई ये किस की पिच्चर है? औरत औरत उधर गई डैश इधर ला हम किस का जूस पीते हैं? आजकल गर्मी में काफी पीते हैं क्या है ये? गन्ना डैश बना क्या बना? किस की पिच्चर है ये? माला ना वरक्षिक नमबर 11 निमिली की मात्राओं के तीन तीन शब्द लिखो इसमें आपको सारी मात्राइं दे हुई हैं जो आप UKG क्लास में कर चुके हो तो मैं सिर्फ एक एक शब्द लिखूंगी और जो बाकी टूटू शब्द हैं तो आप मम्मा की हेल्प से कुद्राइट करेंगे नंबर वन आ की मात्रा राजा छोटी ए किताब बड़ी ए लड़की छोटाओ गुलाब बड़ाओ जूता री रीशी की मात्रा री की मात्रा म्रिग ए की मात्रा करेला अई की मात्रा बैल ओ की मात्रा कोयल अउ की मात्रा ओरत अंक यानि बिंदू पंक और यह शब्द आप खुद राइट करेंगे मम्मा आपको डिक्टेशन बोलेंगी और आप राइट करोगे नौ वक्षिट नंबर 12 उचित शब्द छाट कर वाक्य पूरे कीजिए आपको वाक्य दिये गए हैं और नीचे आपको शब्द दिये गए हैं जो सही है वह आपे यह आपे राइट करने हैं नमबर वन, हमारा रास्ट्रिय ध्वज डैश है, हमारा रास्क्रिय ध्वज क्या है, इसको क्या बोलते हैं, तिरंगा. next, dash हमें प्रकाश देता है प्रकाश यानि रोश्नी हमें कुन देता है सुबे सूर्य dash में सात रंग होते हैं किसमें सात रंग होते हैं सभी बच्चे देखा हुआगा कुछ-कुछ बच्चों ने इंद्र धनुश यानि rainbow dash हमारा रास्ट्रिय पक्षि है हमारा रास्ट्रिय पक्षी कोने मोर डैश दीपों का त्योहार है हम कब दीप जलाते हैं कब दिये जलाते हैं दिपावली डैश हमारा रास्ट्रिय पुश्प है पुश्प यानी फूल कोने हमारा रास्ट्रिय फूल कमल नाव वरक्षिट नमबर 13 सबसे चोटे में लाल और सबसे बड़े में हरा रंग भरें आपको यह पिच्चर दी गई है जो सबसे चोटा है जैसे आपको यह पत्तों की पिच्चर दी गई है तो जो सबसे चोटा पत्ता है उसमें हमने कौन सा रंग करना है लाल रंग और सबसे बड़े में हरा रंग सबसे छोटा कौन सा है ये वाला और सबसे बड़ा ये वाला आप सबी को कलर करना अच्छा लगता है अब ये वाकशीट आप खुद करेंगे अपनी आप नौ वी विल स्टार्ट मैस वाकशीट वाकशीट नौबर फॉटीन कलर दा वन विच हॉल्ड मुर मींज जादा अपने उस पिछ्चर को कलर करना है जो ज़्यादा चीज़ अपने अंदर होल्ड कर सकती है जिसमें हम ज्यादा चीज ले सकते हैं यह स्पून्स दी हुई है इसमें सबसे बड़ी स्पून कौन सी है जिसमें ज्यादा चीज ले सकते हैं यह वाली इस ग्लास में कौन सा है यह वाला इस जब में कौन सा है अब आप इसमें सुन्दर-सुन्दर कलरेंगे अपनी चोइस का नाव वर्क्षीट नंबर 15 मैच दा शेप्स एंड कलर देम यह आपको शेप्स दी हुई है और शेप्स के अंदर नेम कलर्स नेम राइट किया हुआ है रैड ब्ल्यू ओरेंज ग्रीन येलो पिंग और सामने आपको शेप्स दी हुई है अपने शेप्स को मैच करना है कि कौन करना है कि क्यायर को आपने स्क्रीयर से मैच करने सर्च आउत करने स्कूर कहा है और हेक्सा गौन को अपने हेक्सागोन से मैच करने सर्कल को सर्कल से पेंटागोन को पेंटागोन से एंड रेक्टेंगल को रेक्टेंगल से मैंने मैच कर दिया है अब आपमें जो यह स्पैलिंग्स दी हुई है आपे कलर्स की वही कलर आपने इसमें फिल करना है ट्रेंगल में कौन सा कलर करना है रेड square में blue, hexagon में orange, circle में green, pentagon में yellow, rectangle में pink, अब आपने इसमें अच्छा अच्छा color fill करना है, नाव वरक्षीट नमबर 16, before, between and after, ये concept आप UKG में कर चुके हैं, मैं फिर भी मैं आपको बता दूँ, before means पहले, between means बीच में, after means बाद में, नमबर वन, what comes just before, ये जो भी number दिये गए हैं, इनसे before वाले number राइट करने आपने, before मैंने आपको बताया है कि before का मीनिंग क्या होता है, पहले, like 9 से before क्या आता है, 8, 11 से before, 10, 32 से before, 31, 21 से before, 20, 43 से, 42, 38 से before, 37, The next question is, what comes just after, after means बाद में, यानि आपने इस नमबर के बाद वाला number राइट करने है, 14 के बाद क्या आता है, 15, 27 आफटर, 28, 33 आफटर, 34, 43 आफटर, 44, 48 आफटर, 49, 29 आफटर, 30, Next question is, what comes in between, 19 आफटर, 21 के between, between means, बीच में, इनके बीच में क्या आता है, 19 आफटर, 21, क्या आता है इसके बीच में, 20, 41, 40 आफटर, 42, between, 41, 24 आफटर, 26, between, 25, 13 आफटर, 15, 15, between, 14, 29 आफटर, 31, between, 30, 48 आफटर, 50, between, 49, Now worksheet number 17, 2 6s are 12, 3 8s are 24, 4 7s are 28, 5 10s are 50, 9 9s are 81, 6s are 0, 0, 8 3s are 24, 9 1s are 9, 10 6s are 60, 8 8s are 64, 4 4s are 16, 2 1s are 2, 3 3s are 9, 10 10s are 100, 6 5s are 30, 7 9s are 63, 9 4s are 36, 4 6s are 24, 5 8s are 40, 7 2s are 14, 2 2s are 4, 10 7s are 70, 7 1s are 7, 10 5s are 50, अब हम worksheet number 10 से, worksheet number 17 कम्प्लेट कर चुके हैं, अब आपने worksheet number 10 से, worksheet number 17 तक इनका रिवीजन करना है, after that you will get your best, okay, bye, thank you,